Hello everyone, I am Sarita Srivastava from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan. Now I am going to teach Hindi Vyakaran standard fifth. Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। बच्चों, पिछले वीडियो में मैंने आपको संज्ञा के विकार के अंतर्गत वचन पढ़ाई थी, जिसमें मैंने पढ़ाया था कि वचन किसे कहते हैं, वचन के कितने भेद होते हैं, वचन के पहचानने के नियम क्या होते हैं। आज मैं बच्चों इसी के अंतर्गत वचन बदलने के कुछ नियम के बारे में बताने जा रही हूँ। वचन बदलने के नियम अर्थात कि ए, <coughs> एक वचन से बहुवचन में हम कैसे बदलेंगे, एक वचन को <coughs> बहुवचन में हम कैसे बदलेंगे। तो बच्चों, पहला नियम, शब्द के अंत में आए आ, आ को एल बनाकर हम एक वचन को बहुवचन में बदलते हैं। जैसे यहाँ पर बच्चा, इसमें आ की मात्रा अंत में आई है बच्चे बच्चों, इसलिए अब इस बच्चा का बहुवचन होगा बच्चे, इसमें ए की मात्रा लगी, तो इस तरह से ये बच्चा का बच्चे बन गया। पत्ता, <coughs> पत्ता में आ की मात्रा आया है अंत में, अब इस आ की मात्रा को ए में बना बदलकर हम इसे बहुवचन बनाते हैं तो बनेगा पत्ते। दूसरा बच्चों नियम है कि शब्द के अंत में आए अ को ए में बदल बनाकर हम इसे एक वचन से बहुवचन में बदलते हैं। जैसे पतंग, पतंग बोलने से अंत में इसका उच्चारण अ आता है, अब इसी अ को ए में बदल देते हैं बच्चों, तो ये हो जाता है पतंग से पतंगे, आंख से आंखें। अब यहाँ पर आप देखोगे गौर से तो कहोगे कि यहाँ ए पर चंद्रबिंदु था, लेकिन यहाँ पर तो अनुस्वार दिया हुआ है। तो बच्चों, कभी भी मात्रा के ऊपर कोई भी जो मात्रा ऊपर लगने वाली मात्रा होती है उसके ऊपर चंद्र बिंदु नहीं लगता है, वहां पर बिंदु लगाकर ही उसके रूप में परिवर्तन लाया जाता है। तीसरा है बच्चों कि शब्द के अंत में आए दीर्घी को इया बनाकर हम एक वचन से बहुवचन बनाते हैं। जैसे दवाई से दवाइयां, अब यहाँ पर दीर्घी ई था तो दीर्घी बदल के क्या हो गया, इया यहाँ लग गया, तो दवा से दवाइयां। नदी, नदी में दीर्घी की मात्रा है बच्चों, तो नदी से नदियां, इया शब्द यहाँ पर लग गया, तो ये बन, एक वचन से बहुवचन बन गया। अब अगला नियम है बच्चों कि शब्द के अंत में आए या को या बनाकर हम एक वचन से बहुवचन बदलते हैं। एक वचन को बहुवचन में बदलते हैं। जैसे चिड़िया चिड़िया एक वचन है, अब इसको हमको बहुवचन बनाना है तो बहुवचन में इसे हम या लगाएँगे, इसमें चंद्रबिंदु की मात्रा इसके ऊपर लगाएँगे तो ये बन गया चिड़िया। पुरिया है, पुरिया को बहुवचन बनाना है तो पुरिया। अब <clears throat> अगला नियम है बच्चों, शब्द के अंत में ए जोड़कर हम एक वचन को बहुवचन बनाते हैं। जैसे लता से लताएँ, सभा से सभाएँ। अगला नियम है बच्चों कि शब्द के अंत में या जोड़कर, शब्द के अंत में या जोड़कर हम एक वचन को बहुवचन बना सकते हैं। जैसे तिथि तिथि से तिथियाँ, समिति से समितियाँ बन गया। अब बच्चों अगला नियम है, शब्द के अंत में उ, हर्षु उ या औ आने पर, यदि शब्द के किसी भी शब्द के अंत में उ या औ आता है तो वहाँ पर हम ए जोड़कर एक वचन से बहुवचन बनाते हैं उस शब्द का। जैसे यहाँ दिया हुआ है वस्तु, तो वस्तु से वस्तुएँ। वस्तु में देखो बच्चों उ का प्रयोग हुआ है, हर्षु का प्रयोग हुआ है, मात्रा लगा हुआ है। अब इसको हम जब बहुवचन बनाते हैं तो इसमें वस्तु तो है ही, ए, ए जोड़ दिए तो वस्तुएँ बन गया। गौ है, गौ में बच्चों इसमें औ की मात्रा है, ये औ की मात्रा लगा हुआ है तो इसको हम को बहुवचन बनाना है तो ए यहाँ पर लगा दिए तो गौएँ हो गया। अब अगला नियम कहता है बच्चों कि शब्द के अंत में आए <coughs> दुर्घु को उए में बदलकर हम एक वचन से बहुवचन बना सकते हैं। जैसे बहु, बहु लिखा हुआ है तो बहु का बहुएँ, झाड़ू का झाड़ुएँ। यहाँ पर, यहाँ दोनों में दीर्घ की मात्रा थी लगी हुई। अब यहाँ पर हम इसको हर्षु की मात्रा लगाए और ए भी, ए भी जोड़ दिए तो ये इस तरह से बहु से बहुएँ बन गया, झाड़ू से झाड़ुएँ बन गया। और इस तरह से हम एक वचन से बहुवचन में बदलते हैं हर्षु को उए में बदलकर। अब <clears throat> अगला नियम है बच्चों कि कुछ शब्दों में, कुछ शब्दों में गण, लोग, जन, वृंद, वर्ग, ये सब लगाकर हम एक वचन से बहुवचन बनाते हैं। जैसे एक वचन में है दर्शक, तो दर्शक से दर्शकों नहीं बन लिखेंगे बच्चों, दर्शक गण। भक्त, भक्तों नहीं बहुवचन में बनाएँगे, भक्त जन।
तुम है तो तुम लोग, पक्षी से पक्षियों नहीं होगा यहाँ पर बहुवचन, यहाँ पर पक्षी का पक्षी वृंद और युवा है तो युवा वर्ग। ऐसे हमारा <clears throat> बहुवचन बनता है कि कुछ शब्दों के अंत में हम गण, लोग, जन, वृंद, वर्ग जोड़कर एक वचन से बहुवचन बनाते हैं। अब बच्चों सर्वनाम, कुछ सर्वनाम शब्दों के वचन अलग होते हैं, इस प्रकार होते हैं बच्चों। जैसे मैं है, मैं एक वचन होता है तो उसका हम बहुवचन होगा, यह है तो उसका बहुवचन में आपको बच्चों ये हो जाएगा, वह है तो वे होगा बहुवचन, तुम है तो तुम लोग हो जाएगा, आप हैं एक वचन तो आप सब बहुवचन में हो जाएगा, या आप लोग भी हो सकता है, इसे है एक वचन तो इन्हें भी होगा। अब बच्चों कि कुछ शब्द जैसे <clears throat> साधु है, आदमी, पेड़, फूल, हाथ, घर, मंदिर इत्यादि एक वचन और बहुवचन में एक ही जैसे रहते हैं। जैसे देखिए साधु खाना खा रहा है, ये सब इसमें ये एक वचन का वाक्य है। अब यहाँ पर दूसरा देखिए, दूसरे वाक्य को देखिए बच्चों कि साधु खाना खा रहे हैं। अब ये यहाँ पर क्रिया बहुवचन में हो गया, इसलिए यहाँ पर ये साधु बहुवचन के रूप में प्रयोग हुआ है। किंतु बच्चों कहीं पर कहीं पर इसमें ने जोड़कर या से जोड़कर या पर जोड़कर हम इसे इसका रूप भी बदल सकते हैं। जैसे साधु ने खाना खाया, ये एक वचन है, साधु ने खाना खाया, यह वाक्य जो है एक वचन का है। और यहाँ पर देखिए साधुओं ने, अब यहाँ साधु से साधुओं हो गया, लेकिन यहाँ पर ने लगा है, इसलिए यहाँ पर साधुओं ने खाना खाया, यह बहुवचन में है। तो इस तरह से आपने क्या क्या समझा बच्चों कि कुछ शब्द सदैव बहुवचन में ही प्रयोग किए जाते हैं, जैसे बाल, समाचार, आंसू, लोग, दर्शन इत्यादि सिर्फ बहुवचन में ही प्रयोग किए जाते हैं। कुछ शब्द जो होते हैं वो हमेशा एक वचन में ही प्रयोग किए जाते हैं, जैसे धरती है, दूध है, जनता, भीड़, प्यार आदि। तो आज आपने बहुवचन को, बहुवचन में एक वचन से बहुवचन बदलने के नियम को जाना। धन्यवाद।